नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का 12 जनवरी 2019 के current affairs के इस वीडियो में। दोस्तों, आज के जितने भी questions बने हैं उनको डिस्कस करेंगे, साथ ही साथ में उनसे जुड़ी हुई जितनी भी इंपॉर्टेंट जानकारी होगी उसको भी हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। पूरा वीडियो बड़े ध्यान से देखना, लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूँगा जिसका आंसर आपको यहाँ पर देना होगा। देखो, अपनी अभी रिसेंट में आपने न्यूज़पेपर में या तो न्यूज़ चैनल में इन पर्सन की फोटो आपने देखी होगी, तो इनके बारे में एक क्वेश्चन बना है। क्वेश्चन क्या है वो समझते हैं। देखो, इनका नाम है निकोलस मादुरो। तो ये जो निकोलस मादुरो नाम के व्यक्ति हैं, इन्होंने 10 जनवरी 2019 को लगातार दूसरी बार, ठीक है, किस देश के राष्ट्रपति पद के रूप में शपथ ग्रहण की है? तो यहाँ पर राइट आंसर इसका हो जाएगा वेनेजुएला। ठीक है, तो यहाँ पर इस क्वेश्चन को घुमाकर भी पूछा जा सकता है। क्या पूछेगा कि वेनेजुएला के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो यहाँ पर आपको बताना है कि वेनेजुएला के जो राष्ट्रपति बने हैं वो फिर से निकोलस मादुरो बने हैं। ठीक है, तो घुमाकर भी पूछा जा सकता है, इस चीज को भी ध्यान रखेंगे। अब एक चीज समझना, चूंकि ये दूसरी बार बने हैं तो ये जो वेनेजुएला जगह है ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में चल रही है। तो वेनेजुएला की करेंसी क्या है, ठीक है, ये मैप में कहाँ पर है, इसकी कैपिटल क्या है, ये तीन चीज़ें अगर आपने तैयारी कर ली तो समझो कि पीसीएस लेवल तक का क्वेश्चन भी आप क्रैक कर सकते हो। तो यहाँ पर सबसे पहले तो वेनेजुएला के नए राष्ट्रपति जिनका फोटो यहाँ पर आपको दिख रहा है, इनको देख लीजिए, सो that कुछ ना कुछ तो माइंड में आपको इमेज बनेगी। साथ ही साथ में दोस्तों, वेनेजुएला की जो राजधानी है वो है काराकस। काराकस वहाँ की राजधानी है। और मुद्रा की बात करी जाए तो बोलिवर वहाँ की मुद्रा हो जाएगी। अब बात आती है दोस्तों कि ये जो current affairs 2019 में क्वेश्चन पूछा तो जा सकता है, इसका वेनेजुएला के मैप कहाँ पर है? तो वर्ल्ड के मैप में अगर आप देखोगे तो ये रहा अपना प्यारा भारत, और अपने भारत से इस तरफ आप देखोगे तो ये साउथ, ये साउथ अमेरिकन यहाँ पर कॉन्टिनेंट में आपको वेनेजुएला सबसे ऊपर ये लाल कलर से आपको टॉप पर दिख जाएगा। अच्छा, एक चीज और समझना, बहुत सारे लोग हैं जिनको मैप के बारे में कुछ भी नहीं मालूम है, तो उनके लिए मैं बता दूं, शुरुआत कर देता हूं। क्या होता है कि जो पूरी दुनिया है, पूरी दुनिया मैप जब आप पढ़ना शुरू करते हो तो सबसे पहला स्टेप होता है कि पूरी दुनिया का मैप जो होता है उसमें ये जानो कि कितने कॉन्टिनेंट्स होते हैं। देखो, टोटल सेवन कॉन्टिनेंट्स होते हैं। कॉन्टिनेंट्स देखो, इस वाले कॉन्टिनेंट्स में जो भी देश आएंगे ये ऑस्ट्रेलिया पड़ेगा, यहाँ पर जितने देश पड़ेंगे वो एशियन कंट्रीज माने जाएँगे। उसके बाद में यहाँ पर जितने देश पड़ेंगे वो अफ्रीकन कंट्रीज होंगे। ये ब्लू कलर से जो एरिया ये यूरोपियन कंट्रीज बोले जाते हैं। नीचे की तरफ जितना भी देश पड़ेगा वो साउथ अमेरिका कंट्रीज हैं और ये नॉर्थ अमेरिकन कंट्रीज हैं। और यहाँ पर पड़ेगा आपका अंटार्कटिका का रीजन, ठीक है। तो जैसे मान लो अगर अपने भारत का नाम पूछा जाए कि भारत कौन से कॉन्टिनेंट में है, तो देखो अपना भारत तो यहाँ पर है, लेकिन ये येलो कलर से एरिया क्या दिखा रहा है, एशिया, यानी कि भारत एशिया का पार्ट है, ठीक है। तो I hope जिन लोगों ने पहली बार ये चीज़ समझी है उनको समझ में आ गया होगा। अब अगर मैं, मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँ कि अभी जो हम लोगों ने पढ़ा है वेनेजुएला, ये कौन से कॉन्टिनेंट में आता है, तो जल्दी से कमेंट करके बता देना अगर आप समझ गए हो तो। वेनेजुएला कौन सी कॉन्टिनेंट में है, सभी लोग कमेंट करके जरूर बताएँगे। Current affairs के अगले क्वेश्चन में देखो एक रैंकिंग जारी करी गई है ए आई बी ए रैंकिंग में मैरी कॉम कौन से स्थान पर रही हैं? तो यहाँ पर मैरी कॉम जो है सभी लोगों के लिए प्राउड की बात है, दुनिया में पहले नंबर पर है। यानी कि बॉक्सिंग की जो लिस्ट बनाई गई है इंटरनेशनल लेवल पर जो बॉक्सिंग की रैंकिंग है उसमें मैरी कॉम पहले स्थान पर आई हैं। हम सभी लोगों के लिए प्राउड की बात है और आपको मोटिवेट भी होने की ज़रूरत है, क्योंकि आप देख सकते हैं बहुत ही ज़्यादा प-, अ, अच्छी परफॉर्मेंस दी थी इन्होंने अभी लास्ट टाइम, तो इन दुनिया की सबसे बड़ी मुक्केबाज बन गई हैं। यहाँ पर इनके बारे में कुछ चीज़ें जानेंगे। ए आई बी ए का फुल फॉर्म जानो सबसे पहले। ए आई बी ए का फुल फॉर्म होता है अमेच्योर इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन। साथ ही साथ में ये जो मैरी कॉम है ये छह बार वर्ल्ड चैंपियनशिप जीत चुकी हैं, पहली महिला खिलाड़ी बनी थी। साथ ही साथ में सबसे बड़ी जो मोटिवेट करने वाली बात यह है कि ये तीन बच्चों की माँ है और इनकी एज इस समय थर्टी सिक्स ईयर्स है। तो आप समझ सकते हो हम लोग बिना शादी किए हुए अभी कोई एग्ज़ाम नहीं निकलता है आसानी से, और ये शादीशुदा होने के बावजूद भी तीन बच्चों की देखरेख करने के साथ साथ उन्होंने छह बार विश्व चैंपियन का खिताब जीता है। यानी कि भारत ऐसा देश है जहाँ पर करने वालों की कमी नहीं है। हो सकता है कभी आपने सुना होगा इक्कीस साल के लड़के ने यूपीएससी क्रैक कर दिया, कभी-कभी आप सुनोगे प्राइवेट जॉब करने वाले स्टूडेंट ने आईएएस क्वालिफाई कर लिया। तो कभी आप सुनोगे कि किसी के पास में बिल्कुल भी पैसा नहीं था, गरीब घर से था, फिर भी उसने सरकारी एग्जाम निकाल दिया। तो यहाँ पर प्रतिभा की कमी नहीं है, कुछ भी पॉसिबल हो सकता है। आप कितने भी बुरी कंडीशन में हो आपका एग्जाम निकल सकता है, बट डिपेंड करता है कि आप उसके लिए कितने ज़्यादा सीरियस हो। आगे चलते हैं दोस्तों, अगला प्रश्न है, हाल ही में किस शिक्षा संस्थान ने प्रयोगशाला में स्पेस फ्यूल तैयार किए जाने में सफलता हासिल की है? तो यहाँ पर दोस्तों स्पेस फ्यूल जो बना लिया है वो बना है आईआईटी मद्रास ने। आईआईटी मद्रास ने स्पेस फ्यूल बनाने में प्रयोगशाला में बना लिया है। तो यहाँ पर ए ऑप्शन यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, हरेंद्र सिंह को किस खेल के भारतीय पुरुष टीम के कोच से हटा दिया गया है? यानी कि कौन सी टीम के कोच के पद से ही हटाए गए हैं? तो देखो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हॉकी। हरेंद्र सिंह जो है वो हॉकी के आ, कोच थे, उनको उसके पद से हटा दिया गया है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। यहाँ पर हरेंद्र सिंह का फोटो भी आपको दिखा देते हैं, जिनको हॉकी के कोच के पद से हटा दिया गया है। अभी दोस्तों पिछले कई दिनों से सीबीआई को लेकर बहुत ज़्यादा अभी डिस्प्यूट चल रहा था। पूरा डिस्प्यूट तो यहाँ पर डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन जो लास्ट में जो इसके सीबीआई के अंतरिम निदे, जो निदेशक बनाए गए थे उनको भी पद से हटा दिया गया है। तो यहाँ पर देखो क्वेश्चन क्या बनेगा, आलोक वर्मा के स्थान पर हाल ही में किसे सीबीआई का अंतरिम निदेशक बनाया गया है? तो देखो आलोक वर्मा को हटा दिया गया है, अब उनके स्थान पर एम नागेश्वर राव को अंतरिम निदेशक बनाया गया है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। current affairs का अगला क्वेश्चन है, किस शहर में सैनिटरी पैड की सबसे लंबी लाइन बनाकर विश्व रिकॉर्ड बनाकर गिनीज बुक में नाम दर्ज किया गया है? तो सैनिटरी पैड्स पर अक्षय कुमार ने एक मूवी भी बनाई थी पैडमैन, और इसको लेकर अक्सर लोगों में जागरूकता फैलाई जाती है। तो यहाँ पर एक आ, सबसे लंबी लाइन बनाकर इसकी जो गिनीज बुक में नाम रखा गया है ये किया गया है बेंगलुरु में। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। और बेंगलुरु भारत के किस राज्य में, राज्य से बिलोंग करता है, ये चीज़ आप लोग कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों current affairs 2019 में अगला क्वेश्चन है, हाल ही में कृषि और किसान कल्याण मंत्रालय ने एलिजा किट को लॉन्च किया है। तो ये जो एलिजा किट है, ठीक है, ये किस पशु रोग से निपटने के लिए किया जाएगा? तो इसका जो उपयोग है एलिजा किट का, वो यहाँ पर संक्रामक अनीमिया रोग को ठीक करने के लिए बनाया गया है। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन ये भी बन सकता है आपके माइंड में कि ये जो सर एलिजा किट है इसका फुल फॉर्म क्या होता है, ये भी जानेंगे। सबसे पहले ये जान लो इसका जो उपयोग है वो संक्रामक अनीमिया मिटाने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों january current affairs 2019 में यहाँ पर ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट लग रहा है मुझे, पूछा जा सकता है। यहाँ पर अब एक चीज समझेंगे, ये जो एलिजा है इसका फुल फॉर्म होता है enzyme linked immune sorbent kits, ये इसका पूरा फुल फॉर्म होता है जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। साथ ही साथ में यहाँ पर जो इसका यूज है वो घोड़ों के संक्रामक खून की कमी को रोकने के लिए बनाया गया है। तो यहाँ पर इस तरीके से आप इसको याद रखेंगे। Current affairs 2019 का अगला क्वेश्चन है, सेना दिवस परेड कार्य कार्यक्रम में पहली बार सैन्य टुकड़ी का नेतृत्व करने वाली महिला ऑफिसर का क्या नाम है? तो यहाँ पर जो सेना की टुकड़ी होती है, उसका नेतृत्व करने वाली महिला ऑफिसर का नाम यहाँ पर हो जाएगा भावना कस्तूरी। ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही है, फिर से समझ लेना। सेना दिवस परेड कार्यक्रम में पहली बार ऐसा हुआ है कि सैन्य टुकड़ी का नेतृत्व एक महिला ऑफिसर ने किया है, जिनका नाम है भावना कस्तूरी। तो ऑप्शन सी यहाँ पर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बैंक ऑफ बड़ौदा ने महानगरों व शहरों के बचत खाते के लिए तिमाही औसत न्यूनतम रकम की सीमा एक हजार रुपये से बढ़ाकर कितने रुपए कर दी है? यानी कि पहले आपको तिमाही ऑन एन एवरेज एक हज़ार रुपये आपके अकाउंट में होनी चाहिए थी, लेकिन अब उसको बढ़ाकर कर दिया है दो हज़ार रुपये। अब आपके पास में दो हज़ार रुपये अकाउंट में आपके होने चाहिए। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, केंद्र सरकार ने किन तीन जगहों पर एम्स की स्थापना करने को मंजूरी प्रदान कर दी है? देखो, एम्स की स्थापना जो तीन जगहों पर की जाएगी, तो वो कौन-कौन सी तीन जगह हैं जहां पर एम्स की स्थापना करी जाएगी? ये बी ऑप्शन यहाँ पर सही हो जाएगा। एक तो है सांबा, दूसरा है राजकोट और तीसरा है अवंतीपुरा। इन तीन जगहों पर सांबा, राजकोट और अवंतीपुरम में एम्स की स्थापना करने की मुहर सरकार की तरफ से लगा दी गई है। साथ ही साथ में यहाँ पर ये समझ लो कि ये जो सांबा है ये जम्मू में है, अवंतीपुरा कश्मीर में और लास्ट वाला जो है वो गुजरात में स्थित है। तो यहाँ पर तीन जगह पर जो एम्स बनाया जाएगा वो एक योजना के तहत बनाया जाएगा और उस योजना का नाम भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, जैसा कि स्वास्थ्य सुरक्षा योजना, जो प्रधानमंत्री मोदी की स्वास्थ्य सुरक्षा योजना है उसके तहत ये तीनों एम्स बनाए जाएंगे। ये वाला क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो दोस्तों ये तो थे कल के आज के क्वेश्चन। अब करेंगे current affairs 2019 का रिवीजन। तो आज का सबसे पहला क्वेश्चन क्या बनेगा, विश्व हिंदी दिवस किस दिन मनाया जाता है? जल्दी से कमेंट बॉक्स में आंसर दे देंगे। आज का दूसरा प्रश्न है, हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने जनरल कैटेगरी के लिए 10% का रिजर्वेशन दिया था, तो ये क-, क-, कौन से संशोधन में ऐसा किया गया था, आपको कमेंट करके बताना है। आज का दूसरा अगला क्वेश्चन है, खेलो इंडिया यूथ गेम्स का दूसरा संस्करण कहाँ पर शुरू किया गया है? तो आज इन तीनों questions के आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में दे दीजिए। अगर आपका वीडियो से एक परसेंट भी फायदा हुआ हो तो वीडियो को दोस्तों के साथ में शेयर करके हमें मोटिवेट करना ना भूलें। इसी तरीके से current affairs 2019 में आपको ऐसे पढ़ाई करते रहिए। जनवरी 2000 current affairs पूरा आपको तैयार कर दूंगा, daily day to day current affairs आपको तैयार कराया जाएगा। और जो 10 क्वेश्चन यहाँ पर कराए जाते हैं ये हैं top 10 trending news of the day. Thank you.